Hello and welcome my YouTube channel और आप हैं Husain Sir के साथ। गाइज ये हमारी फोटोशॉप की ट्रेनिंग सीरीज चल रही है और आज हम पढ़ने वाले हैं Edit Menu के देखिए ये तीन ऑप्शंस। पहला ऑप्शन है देखिए यहाँ पर Fill, दूसरा है Stroke और तीसरा है Content Aware Fill. तो देखिए यहाँ पर इस ट्यूटोरियल में जो हमारा सबसे ज्यादा फोकस रहेगा वो Content Aware Fill, और Fill के अंदर एक ऑप्शन है देखिए यहाँ पर Content Aware, इन दो पर रहेगा। इसके अलावा हम और ऑप्शंस को पढ़ेंगे जरूर, ठीक है। तो चलिए चलते हैं और करते हैं इसका प्रैक्टिकल। Welcome back. तो गाइस देखिए मैंने फोटोशॉप में चार फोटो खोल के रखे हैं। देखिए पहला, दूसरा, तीसरा और देखिए चौथा। इन चारों फोटो पर ही मैं उन ऑप्शंस को यूज करके दिखाऊंगा जो मैं भी आपको तीन ऑप्शन बता रहा था। तो चलिए हम गाइस चलते हैं पहले ऑप्शन में। सबसे पहले देखिए यहां पर है Fill. हम Fill पे क्लिक करते हैं और Fill पे क्लिक करने के बाद देखिए ऑप्शन पहला ही है फोरग्राउंड कलर। हम इसको फोरग्राउंड कलर लेते हैं और इसको ओके करते हैं। तो देखिए पूरी जो इमेज है उसके ऊपर जो फोरग्राउंड कलर था ब्लैक कलर का, वो इसमें Fill हो गया। बात समझे? मैं अभी इसको अंडू कर रहा हूं, कंट्रोल जेड। और देखिए अगर हम यहां पर सिलेक्शन कर लें तो वो सिलेक्शन के ऊपर Fill हो जाएगा, ये तो आपको पता ही है। चलो मैं सिलेक्शन करके भी दिखा देता हूं। देखिए मैंने यहां से इसका ये सिलेक्शन कर लिया और अब मैं यहां पर जाता हूं और देखिए अब की बार जाकर यहां पर Fill करता हूं और Fill करके अब की बार फोरग्राउंड ना करके मैं बैकग्राउंड कलर करता हूं। तो देखो बैकग्राउंड में कौन सा कलर है यहां पर, व्हाइट। अब मैं व्हाइट कलर Fill कर देता हूं। तो देखो यहां पर व्हाइट कलर Fill हो गया। तो अब उस एरिया में Fill हुआ जो एरिया हमारा सेलेक्ट था, ठीक है। अब हम कंट्रोल जेड कर रहे हैं। इसके अलावा देखो यहाँ पर Fill में चलते हैं फिर से, और जाने के बाद देखिए यहाँ पर मिलता है आपको कलर। आप पर्टिकुलर कलर भी चूज कर सकते हैं यहाँ से, जैसे रेड कलर चूज कर लिया आपने, ओके करें तो देखो कलर Fill हो गया, ठीक है। फिर अंडू करता हूँ और इसके अलावा देखिए यहाँ पर Fill में और ऑप्शन मिलते हैं। तो अभी मैं आपको Content Aware के बारे में नहीं बता रहा हूँ, इसे मैं बाद में बताऊंगा। पहले अभी और चीज समझ लें। पैटर्न, देखो पैटर्न पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से कोई भी पैटर्न ले लें और ओके करें तो देखो पैटर्न Fill हो जाएगा। ऐसे ही आप यहाँ पर अब देखो इसका शॉर्टकट है शिफ्ट एफ फाइव, तो आप शिफ्ट एफ फाइव प्रेस करके भी इसको ओपन कर सकते हैं। देखो पैटर्न के बाद हिस्ट्री, हिस्ट्री में आप जाएंगे तो देखो ओके करेंगे तो देखो हिस्ट्री। अब देखो ये क्या हुआ कि जो पीछे पिक्सल थे वही पिक्सल इसने इसके ऊपर कॉपी कर दिए। अगर आपको हिस्ट्री को सही तरीके से जानना है तो आप इसमें न्यू लेयर ले लें और न्यू लेयर लेने के बाद में फिर Fill करें यहाँ पर, और Fill करके देखो यहाँ पर हिस्ट्री कर दें, ओके करें तो देखो आपका क्या होगा, इसका नीचे वाली लेयर से कॉपी होके नई वाली लेयर में वही पिक्सल पेस्ट हो जाएंगे। देखो हो गए, देखो यहाँ पर आप जाके देखें देखो पेस्ट हो गए। तो इस तरह से हिस्ट्री Fill होता है। मैं इसको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ और डिलीट करने के बाद अब की बार देखिए यहाँ पर Fill में चलते हैं और हिस्ट्री के बाद देखो यहाँ पर ब्लैक कलर, आप ब्लैक ले सकते हैं, 50% ग्रे ले सकते हैं, व्हाइट ले सकते हैं। तो ये तो हो गई नॉर्मल बातें। अब हम बात करते हैं कि जिसके बारे में हम जानना चाहते हैं, Content Aware. अगर मैं Content Aware ले लूं और Content Aware लेने के बाद ओके करूं तो देखो क्या होगा। तो देखिए आप जो बाहर का एरिया होगा वो इसने डिसाइड किया और जो ऑब्जेक्ट था उसको इसने खत्म कर दिया। देख रहे हैं आप। तो इस तरह से क्या करेगा, Content Aware Fill काम करेगा। लेकिन Content Aware Fill हर जगह काम नहीं करता, हर जगह यूज नहीं करता। ये तो अच्छे से यूज किया इसने, लेकिन अगर आप जैसे यहां पर जाएं तो यहां पर देखें Content Aware Fill यहां पर काम नहीं करता अच्छे से। तो देखो अभी हम चलते हैं Fill में चलते हैं और देखो यहाँ पर Content Aware Fill करते हैं। तो देखो, तो देखो यहाँ पर भी इसने क्या किया, देखो तो यहाँ से थोड़ी सी घास को कॉपी करके इसने यहाँ पर पहाड़ के ऊपर लगा दिया, लेकिन ये पहाड़ बहुत दूर है तो घास तो इतनी बड़ी दिखाई नहीं देगी, तो इसने अपनी मर्जी से इसको Fill कर दिया। ठीक है, इसका दूसरा ऑप्शन है, मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे हल करेंगे। ठीक है, मैं अभी अंडू कर रहा हूं और अंडू करके इसको कंट्रोल डी करते हैं। अगर आप नीचे आगे चलें, यहां पर चलें और यहां पर इस वाले ऑब्जेक्ट को ऐसे सेलेक्ट करके और फिर आप Content Aware Fill करें तो भी देखो ये प्रॉब्लम करता है। देखो यहां पर Content Aware Fill और देखो देखो प्रॉब्लम कर दी इसने। तो देखो इसने ऊपर का एरिया कॉपी करके नीचे पेस्ट कर दिया। अब मैं आपको इसको एक तरीके से और करके दिखाता हूं, उससे भी आपको आइडिया हो जाएगा कि क्या ये सही कर रहा नहीं कर रहा। देखिए अभी तो मैंने सिलेक्शन अच्छे से नहीं किया था, अब मैं ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करता हूं, ऑब्जेक्ट, और देखो यहां से सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करता हूं, ओके। देखो ये ऑब्जेक्ट हमने सेलेक्ट कर लिया। अब इस ऑब्जेक्ट को हम क्या करते हैं, सिलेक्शन में जाकर एक्सपेंड करते हैं, एक्सपेंड, और यहां पर हमने 100 पिक्सल एक्सपेंड कर दिया इसको। देखो 100 पिक्सल एक्सपेंड, एक्सपेंड कर दिया। अब हम क्या करते हैं, फिर से हम यहां पर Fill में चलते हैं और Fill करते हैं। आपकी बार और देख लेते हैं क्या इससे भी हो पाएगा नहीं हो पाएगा। तो देखो, तो देखो इसने ये लगभग प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। जो ऊपर का स्काई कॉपी होकर नीचे आ रहा था वो अब नहीं आ रहा। लेकिन इसमें क्या होता है कि Content Aware जो है वो उसमें कोई ऑप्शन हमें नहीं मिलता कि अगर कुछ गलत हो रहा है, कुछ सही हो रहा है, तो उसके लिए कोई ऑप्शन हमें नहीं मिलता। लेकिन अगर हम करते हैं यहाँ पर जो ऑप्शन मैंने बताया था Content Aware Fill, तो इसमें हमें बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो चलिए अब हम इसको यूज करके देखेंगे, Stroke को मैं बाद में आपको करवाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और मैं इसको अंडू कर लेता हूँ। तो अंडू करने के बाद देखिए मैं इसी के ऊपर उसको यूज करके दिखाता हूं। तो चलिए हम यहाँ चलते हैं और हम करते हैं Content Aware Fill. हमने Content Aware Fill का ऑप्शन देखो यहाँ पर ओपन कर लिया और देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा मुझे जूम आउट करना है, तो यहाँ से मैं इसको जूम आउट कर सकता हूँ। देखिए ऐसे ये मैंने जूम आउट कर लिया और ये देखिए यहाँ पर जूम आउट है। इसके बाद ये देखो पेन करने के लिए है, पेनिंग। यहाँ पर अगर जूम हो बहुत ज़्यादा कोई चीज़, मान लीजिए जूम है तो देखो इससे हम पेनिंग कर सकते हैं, देखो ऐसे। और इसके अलावा देखो अभी मैं इसको जूम आउट कर रहा हूँ। और इसके अलावा देखिए सिलेक्शन करने के लिए है, सिलेक्शन कर सकते हैं एक्स्ट्रा अगर आपको यहीं पर सिलेक्शन करना हो तो। और ये यहाँ पर सैम्पलिंग ब्रश है कि आप किस किस जगह से उसको कॉपी करके लाना चाहते हैं। तो अब हम चलते हैं, देखिए यहाँ पर क्या है, देखो ये थोड़ा सा एरिया नीचे बचा हुआ है, देखिए है ना, ये जो यहाँ पर दिख रही है ना पूंछ सी आ रही है थोड़ी सी, ये थोड़ा बचा हुआ है। तो इसको भी मैं यहाँ से ले लेता हूँ। देखो यहाँ पे मैं सिलेक्शन ले लेता हूँ और सिलेक्शन लेने के बाद इसको देखो यहाँ सिलेक्शन करता हूँ, देखो, और ये सिलेक्शन प्लस हो गया और देखो यहाँ से ये देखो खत्म हो गया। ठीक है, अब क्या होता है कि अगर मुझे यहाँ पर ये ज़्यादा रिपीट कॉपी हो रहा है, अगर मुझे ये रिपीट कॉपी नहीं करना तो मैं यहाँ पर इसको इस वाले टूल से इसको माइनस करूंगा। देखो यहाँ से इस वाले को यहाँ पे देखो ऐसे, देखो यहाँ पर थोड़ा सा ये कम रिपीट, अच्छा देखो ये अगर हम रिपीटेड कम कर रहे हैं तो ऊपर से ले रहा है, तो हम ऊपर से भी थोड़ा सा कम करेंगे। हमने यहाँ से कम कर दिया, देखो ये ऐसे ज़्यादा ऊपर से ले रहा है, ऐसे हमने कम किया और देखिए अब ये हो गया। और रिपीटेड में मुझे और क्या करना है, देखो ये स्काई भी मुझे थोड़ा सा कम लेना है ऐसे, यहाँ से देखिए इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं, देखो ऐसे। और इसको भी मैं थोड़ा सा कम, इसको मैं नहीं ले रहा, अगर मैं इसको देखूं तो यहाँ से कॉपी, अच्छा ये प्रॉब्लम कर रहा है, तो अभी मुझे इसको लेना ही पड़ेगा, तो मैं इसको प्लस कर रहा हूँ। देखो यहाँ से ये मेरे पास ऑप्शन मिल जाते हैं कि हम कितना इसको प्लस करें कितना माइनस करें, ये सारी चीज़ें हमें मिल जाती हैं। यहाँ पर देखिए इस तरह से आ, ये ज़्यादा आगे तक आ रहा है, तो इसका हल देखिए मैं यहाँ से करता हूँ, यहाँ पे माइनस करके देखता हूँ, देखो तो शायद ये रिपीटेड कॉपी हो, कम हो, हाँ थोड़ा सा कम हुआ। देखो यहाँ से नीचे भी अगर मैं देखूँ तो हाँ अब थोड़ा ठीक है। तो ये जो है देखो नीचे से मैंने ये कम ले लिया एरिया, तो ऊपर ऊपर का एरिया इसने कॉपी किया, यहाँ पे मिक्स मैच कर दिया, यहाँ पे मिक्स मैच कर दिया। तो इस तरह से देखिए हमारे पास ये क्या है कि हम इसको कस्टम यूज कर रहे हैं। कस्टम, कस्टम मतलब देखो यहाँ पर ये जो कस्टम है इसको हम कस्टम यूज कर रहे हैं। अब इसमें ऑप्शन के बारे में समझ लें कि इसके ऑप्शंस क्या क्या हैं। तो देखो यहाँ पर पहला ऑप्शन है ऑटो। तो ऑटो जब हम करते हैं तो ये ऑटोमेटिक पिक कर लेगा जहां जहां से इसको करना है और ये Fill करेगा। इसके अलावा रेक्टेंगल, अगर आप रेक्टेंगल करते हैं तो पूरे में रेक्टेंगल ले लेगा, कंप्लीट रेक्टेंगल लेके वो Fill करेगा, ठीक है। इसके अलावा कस्टम, तो कस्टम में तो आपको पता ही है अपनी मर्जी से आप ले सकते हैं कहाँ कहाँ से आपको चाहिए। तो आप यहाँ से प्लस करें, देखो ऐसे इतना आपको चाहिए तो ये प्लस आप कर सकते हैं। देखो इस तरह से आप इधर से भी चाहिए आपको, ये आप प्लस कर सकते हैं। देखो इस तरह से ये प्लस किया आपने, और आपको ऊपर जो है नीचे का तो ठीक है, लेकिन ऊपर वाला आपको ये चाहिए, स्काई चाहिए, तो आप यहाँ से ऐसे प्लस करें। देखो ये स्काई यहाँ पर आ गया, इधर भी प्लस कर लें थोड़ा सा, देखो ये, तो ऐसे आप, तो ये अपनी मर्जी से आप कस्टम इसको यूज कर सकते हैं कि कहाँ कहाँ से आपको लेना है, इसमें पिक करना है एरिया और कहाँ कहाँ Fill करना है, ठीक है। इसके अलावा देखो यहाँ पर Fill सेटिंग है, Fill सेटिंग में ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग रहती है। आप यहाँ पे नन करेंगे तो देखो यहाँ पर सेटिंग चेंज होगी। देखो ये, तो देखो किस तरह से ये कलर आ गए, मतलब एकदम साफ दिखाई दे रहा है कि यहाँ से हमने हटाया। डिफ़ॉल्ट करेंगे तो ये अपनी मर्जी से कलर एडेप्टेशन करता है। आप यहाँ पर हाई भी कर सकते हैं, हाई, तो हाई करेंगे तो देखो ये हाई एडेप्टेशन कर रहा है। इसके अलावा देखो यहाँ पे वेरी हाई एडेप्टेशन करेंगे, वेरी हाई एडेप्टेशन में जो है बहुत ज़्यादा कलर अडेप्ट करेगा, तो डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। और देखो यहाँ पर थोड़ा सा दिखाई दे रहा है ना ये, तो अभी आप यहाँ पर भी इसको जो है यहाँ से भी ले लीजिए ऐसे, तो ये थोड़ा सा दिखाई देना कम हो जाएगा। हाँ अब कम हो गया, तो ये भी आप इसका ले लीजिए, तो ये अब दिखाई देना बंद हो गया देखो, ठीक है। तो कलर एडेप्टेशन के लिए यहाँ से आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। वैसे बाय डिफॉल्ट जो है वो सबसे बढ़िया कलर एडेप्टेशन है। इसके अलावा देखो रोटेशन एडेप्टेशन है। रोटेशन अगर कोई चीज़ रोटेट हो रही है तो रोटेशन भी आप कर सकते हैं, लो रोटेशन, तो देखो ये रोटेट अपने आप इसने रोटेट कर लिया, लेकिन कहीं पर अगर रोटेशन की जगह चाहिए आपको तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, low rotation, medium rotation, high rotation, जैसा भी आप करना चाहें। तो अगर आप चाहें तो इसको जो रोटेशन को ना करें, क्योंकि कई जगहों पर रोटेशन की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ पर रोटेशन की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर आप नन कर सकते हैं। तो आपने नन कर दिया। इसके अलावा देखो कोई चीज़ स्केल, अगर स्केल से मैनिपुलेट करनी है तो स्केलिंग आप कर सकते हैं। इसके अलावा मिरर अगर आप करना चाहते हैं, मिरर कोई चीज़ एक जैसी है तो उसके बाद मिरर जैसे एक आंख है दूसरी आंख, जैसे अभी आपने इसने देखो एग्जाम्पल भी दिखाया, तो अगर ऐसी जगह पर कॉपी करना है आपको कुछ तो आप कर सकते हैं। देखो यहाँ पर ये, इसके अलावा देखिए यहाँ पर न्यू लेयर पर चाहते हैं आउटपुट, तो हाँ जी हम न्यू लेयर पर आउटपुट चाहते हैं। और इसके बाद हम इसको ओके करते हैं। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पर ये नई लेयर पर आउटपुट आ गया। मैं कंट्रोल डी प्रेस कर रहा हूँ तो देखिए नई लेयर पर आउटपुट आया। इसको देखो बंद करके देखो इसके ऊपर अगर आप इसको देखें, देखो ये जो है नई लेयर पर आउटपुट बन के हो गया। तो इसमें जो है ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं और ये ज़्यादा कंफर्टेबल है Content Aware के। उसमें सिर्फ आपको क्लिक करके ही रिजल्ट लेना है और यहाँ पर आप अपनी तरीके से अपने यूज़ के हिसाब से जैसा आपको चाहिए थोड़ा बहुत कम ज़्यादा करके इसको सही कर सकते हैं। ठीक है, मैं कंट्रोल जीरो दबाकर इसको बड़ा कर रहा हूँ। और हाँ, इसके बारे में और बता रहा था मैं, Content Aware Fill इसका ये और समझ लीजिए। तो हम क्या करते हैं, देखो यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, और देखो ये ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेगा, देखो ऐसे ये ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो गया। अब इसमें थोड़ा सा देखो, इसको मैं जूम कर रहा हूँ और देखो यहाँ पर जाकर इसमें थोड़ा सा इसको प्लस कर दे रहे हैं ऐसे। ये देखिए हमने इसको प्लस कर दिया और कंट्रोल जीरो दबाकर इसको छोटा किया और इसके बाद इसमें सेलेक्ट मॉडिफाई और देखिए एक्सपेंड, और हमने हंड्रेड पिक्सल इसको स्मूथ कर दिया, या कम भी कर सकते थे। तो फिर हम वहीं चलते हैं, देखिए Content Aware Fill, और यहाँ जाने के बाद सब कुछ देखो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर भी आपको इतने तरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं। देखो और देखो यहाँ पर ये जो आ रहा है ये नहीं, मुझे नहीं चाहिए, तो अब क्या मैं करूँगा कि ये कहाँ से ले रहा है ये आपको देखना है। तो हमने यहाँ से ये वाला जो पेड़ देखो यहाँ से ले रहा है शायद, तो इसको मैं यहाँ से हटा रहा हूँ देखो ऐसे। तो देखो ये जो है ये देखो इसने हटा दिया। और ये वाला कहाँ से लिया इसने, तो ये जो है यहाँ से देखते हैं कहाँ कहाँ से, देखो ये इस तरह से हम जहाँ से अगर हमें वो नहीं चाहिए तो हम इस तरह से हटा सकते हैं। देखो इसको अभी ज़्यादा ये हम हटा देते हैं ऐसे देखो। अब अगर मुझे ये चाहिए ही नहीं तो पूरी घास भी हटा सकता हूँ, तो घास को पूरी को हटाकर देखते हैं क्या रिजल्ट आएगा ऐसे। और जो जो एरिया चाहिए वो भी एरिया ले लेंगे देखो ऐसे। ये थोड़ा सा ख़राब हो गया, ऑकवर्ड हो गया, तो ये हम एरिया ले लेते हैं ये वाला ऐसे, और ये ले लेते हैं। तो देखो ये हमारे पास बना, हाँ ये भी ले लेते हैं हम, ठीक है। अब देखो ये रिजल्ट बिल्कुल सही आया। तो जितने एरिया कहाँ कहाँ से आपको उठाना है, तो देखो ये रिजल्ट बिल्कुल सही है। इसको ओके करें तो देखो ये भी रिजल्ट आपके सामने, बात समझ गए होंगे आप, देखो कितना सही रिजल्ट आया। तो इस तरह से हम यूज कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पर पूरा ये लग रहा है कि हाँ इसी का एक पार्ट है, और ऑब्जेक्ट भी देखो यहाँ से हट गया, देखो आप ऑब्जेक्ट भी हट गया, बात समझे। तो Content Aware Fill इतनी अच्छे तरीके से काम करता है, इसमें बहुत सारे ऑप्शन, ये नया ऑप्शन है। और मैं Stroke के बारे में बात कर रहा था, Stroke बता देता हूँ आपको अब। और चलो अंडू कर लेते हैं।
अंडू करके हम यहाँ सिलेक्शन बना लेते हैं, ये सिलेक्शन है हमारा। और अब की बार हम क्या करते हैं, Stroke डालते हैं। तो Stroke नॉर्मल Stroke ही है जैसा कि आप जानते हैं, ट्वेंटी पिक्सल की Stroke और व्हाइट कलर मैंने ले लिया। और इसके अलावा देखो आउटसाइड नॉर्मल मोड ओपेसिटी, और देखो हमने इसको कर दिया। देखो ये कंट्रोल डी प्रेस करके देखो ये Stroke बनके तैयार हो गई। तो ऐसे आप Stroke डाल सकते हैं। Stroke तो नॉर्मली है। यहाँ से Stroke, मेरी राय तो ये है कि यहाँ से Stroke ना डालें। Stroke के लिए जब मैं आपको लेयर स्टाइल करवाऊंगा तो वहां से आप Stroke डालें। लेयर्स में जाकर ये लेयर स्टाइल यहाँ पर आएगा, देखो बहुत सारे ऑप्शन आएंगे इसमें, Stroke वगैरह सब कुछ, तो आप यूज़ करें। देखो अभी मैं दिखाई देता हूँ इसको यहाँ से लेयर बनाकर, और देखो लेयर स्टाइल, देखो यहाँ पर मिलता है Stroke, इसके बारे में बात करेंगे, इससे आप सीखेंगे और इसी से आप उसमें Stroke डालें, ठीक है। तो Stroke ये जो है इतना काम का नहीं है, यहाँ से Stroke ना डालें। तो ये तीन ऑप्शन मैंने बताया आपको, Fill और Stroke और Content Aware Fill, ठीक है। तो इस ट्यूटोरियल में इतना ही। कैसा लगा आपको ट्यूटोरियल? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइस कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए take care and bye bye.